Tundra ecosystem, first the contents, so definition of tundra ecosystem, then the characteristics of tundra ecosystem and different types of tundra ecosystem. So first the definition of tundra ecosystem. तो अगर हम बात करें ये बेसिकली इकोसिस्टम्स या लार्ज स्केल अगर हम बात करें तो ये एक बायोम भी इसको बोलते हैं because they have specific environmental conditions जो हैं वो। तो टुंड्रा अगर हम अर्थ की बात करें, पहले हम अगर हम जनरली एक मैप अर्थ का देखें तो उसमें हमारे पास जो सबसे जो एक्सट्रीम रीजन्स हैं अर्थ के, जिसमें हमारे पास एक तरफ जो वो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर हेमिस्फीयर आ जाता है जिसे कुतुब शिमाली कहते हैं, साउदर्न हेमिस्फीयर जिसके ऊपर हम जिसको कुतुब जनूबी कहते हैं। तो ये वो इलाके हैं जो इंतहाई सर्द हैं, तो ये यानी कि इसको पोल्स बोलते हैं। तो पोल्स जो हैं वो ऑलमोस्ट बहुत सवीयर कंडीशंस रखते हैं। जैसे जैसे हम पोल से थोड़ा नीचे आएंगे तो कंडीशन थोड़ी सी माइल्ड होती चली जाएंगी, जैसे मज़ीद आगे आएंगे तो कंडीशन मज़ीद बेहतर होती चली जाएंगी, यानी टेम्परेचर इंक्रीज़ होता चला जाएगा। और अल्टीमेटली जब हम बिल्कुल अर्थ के सेंटर में आएंगे, जिसको हम इक्वेटर कहते हैं, तो वहाँ इन्वायरमेंट जो है वो वार्म होगा, क्लाइमेट जो है वो वार्म क्लाइमेटिक कंडीशंस होंगी। इसका मतलब ये हुआ कि हम बाकायदा अगर पोल से इस तरफ मूव करना शुरू करें तो सवियर कोल्ड से आहिस्ता आहिस्ता जब वो लेस कोल्ड, फिर उसके बाद माइल्ड और वार्म कंडीशंस में आ जाएंगे। अब जो टुंड्रा है ये बेसिकली इकोसिस्टम वो है जो कि एग्जिस्ट करता है बिल्कुल जहाँ वो एक्सट्रीम के ऊपर, पोल्स के पास जो रीजन है उसको हम क्या कहते हैं, ये Tundra Ecosystem है। तो जो Tundra Ecosystem है basically it is having very severe cold environment, severe cold environment मौजूद है इसके ऊपर। There are no trees present in this region, क्योंकि कोई इसी तरह की कोई ट्रीज मौजूद नहीं है इसमें। और जो अर्थ है, सब सॉइल है, that is permanently in the frozen form. जो अर्थ की सब लेयर है वो क्या क्या परमानेंटली फ्रोजन फॉर्म में मौजूद। तो टुंड्रा की पहचान ही यही है कि treeless region and the sub soil with which is in the form of permafrost. Permafrost का मतलब कि वो जमी हुई है, वो फ्रॉस्टेड फॉर्म में मौजूद है, जो कि यानी फ्रोजन फॉर्म में मौजूद है। सो, अब टुंड्रा की करेक्टरिस्टिक्स क्या हो सकती हैं? First one, climatic conditions. Climatic conditions में अगर हम देखें तो they are having very long winter, nine months का तकरीबन जो नाइन टू टेन मंथ्स तक का जो विंटर है, तो very long winter which is interrupted by very a short summer. Sixty days का इसमें क्या है कि स्प्रिंग या समर कंडीशन हम इसको कहेंगे। समर वो नहीं है कि जो हमारे यहाँ गर्मियाँ होती हैं, बल्कि समर से मुराद ये होगा कि टेम्परेचर थोड़ा सा जो है वो क्या करेगा, डिक्रीज़ कर, इंक्रीज़ कर जाएगा, और जो है वो थोड़ी देर के जो आइस जो होता है वो कुछ लैंड्स के ऊपर से जो है वो मेल्ट कर जाएगी। तो यानी कि सिक्सटी डेज़ जो है उसके पास क्या है कि ग्रोइंग सीज़न या कह सकते हैं जिसको हम समर सीज़न जो है वो मौजूद हुआ है। Then the soil, soil condition अगर हम देखेंगे तो सॉइल के ऊपर नॉर्मली it is in the frozen form, frozen form में मौजूद है। सब सॉइल परमानेंटली क्या है कि फ्रॉस्टेड फॉर्म में मौजूद है, फ्रोजन फॉर्म में मौजूद है। ये बेसिक आइडेंटिटी है इसकी Tundra Ecosystem के ऊपर। अच्छा, इसके अलावा अगर हम देखते हैं तो जो सॉइल है इस it is mostly because it is throughout covered by the ice cap, ice जो है उसको थ्रू आउट कवर करते हैं, स्नोफॉल कवर करके रखती है। तो जो स्प्रिंग सीजन के ऊपर जो अर्थ सामने आएगी, सॉइल सामने आएगी, that is actually occupied by the bogs, marshes, ponds. जैसे छोटी छोटी वाटर बॉडीज जो होती हैं उसको क्या करती हैं, वो कवर करके रखती हैं। और इसके अलावा जो सॉइल है it is also having the decayed material, decayed organic matter जो है वो क्या है इसके ऊपर वेजिटेशन जो है वो मौजूद है। तो प्रेसिपिटेशन, प्रेसिपिटेशन की अगर हम बात करते हैं तो precipitation means rain और द स्नोफॉल। तो tundra ecosystem although it is very cold region but it is having very less precipitation, कि इसके अंदर जो प्रेसिपिटेशन है, रेनफॉल है, वो बहुत कम है। जैसे अगर हम देखें तो normal it is 25 centimetre per year, ये सिर्फ 25 सेंटीमीटर पर ईयर होगी, यानी अप्रॉक्सीमेटली 10 इंचेस बनेगी हमारे पास। तो रेनफॉल जब बहुत थोड़ी है, लेकिन चूंकि ये रेन आ रही है वो फिर उसी फ्रोजन फॉर्म में मौजूद है, या फिर जो रेन के बजाय जो मैक्सिमम प्रेसिपिटेशन होगी that will be in the form of snow. तो स्नोफॉल की सूरत में जब वो प्रेसिपिटेशन होगी तो अर्थ जो है उसके ऊपर लो टेम्परेचर की वजह से जो लो प्रेसिपिटेशन है वो भी क्या करेगी, वो उसके ऊपर ही जब वो एक तय की फॉर्म में बनाती जाएगी। Temperature, extremely cold environment, temperature in winter it may be less than minus fifty degree centigrade, minus fifty degree centigrade से भी क्या करता है ये लो चला जाता है। समर सीजन या स्प्रिंग जिसको हम कहते हैं, इसमें टेम्परेचर मैक्सिमम जो है वो टेन डिग्री सेंटीग्रेड होता है। तो विंटर में माइनस फिफ्टी, स्प्रिंग में टेन। एवरेज टेम्परेचर जो रहेगा थ्रू आउट द ईयर्स अगर हम कैलकुलेट करें it will be minus ten degree centigrade. तो minus ten degree centigrade is the average temperature of tundra ecosystem. Plant life, because conditions are very severe, so the trees they cannot grow there. Trees वहाँ जो कि ग्रो नहीं कर सकते। Ultimately the plant life is consisting of grasses, grasses के फॉर्म में मौजूद है, मॉसेज के फॉर्म में मौजूद है। इसके अलावा सम श्रब्स जो है वो मौजूद, ड्वार्फ श्रब्स श्रब्स की फॉर्म में जो है वो मौजूद होंगे। So very severe condition, so plant growth is very very slow, कि प्लांट ग्रोथ होती है वो बहुत स्लो होती है। So animal life, animals present in the tundra ecosystem they are the important. उसमें अगर हम देखें मस्क ऑक्स मौजूद है इसमें, या इसके अलावा आर्कटिक हेयर मौजूद है, आर्कटिक फॉक्स मौजूद है, देन द आउल्स हैं, और इसके अलावा रेनडियर जो है वो वेरी फेमस जो है वो जो है वो एनिमल जो है वो आर्कटिक रीजन का जो है वो मौजूद है।
So here we have the diagram of tundra ecosystem in the winter season. तो आप देखते हैं मैक्सिमम जो रीजन है, अगर इस लैंडस्केप को देखें, it is covered by the ice, snowfall से कवर्ड है। अच्छा, जो लैंड है वो आप देख रहे हैं किसी तरह की वेजिटेशन इसके ऊपर मौजूद नहीं है, कोई इसके ऊपर जो है वो ट्रीज जो है वो नज़र नहीं आते हैं। तो this is the spring season और summer season of tundra ecosystem. अब समर सीजन में क्या होगा कि आप देख रहे हैं स्मॉल ग्रासेस विल ग्रो, बहुत सारे स्मॉल ग्रासेस होंगे। इसके अलावा इसमें लाइकन्स ग्रो करेंगे, लाइकन्स के अलावा इसमें कुछ फर्न्स ग्रो करेंगे या फिर बहुत छोटे जो है वो श्रब्स या प्लांट्स जो है वो ग्रो करेंगे।